हर खबर पर है हमारी पहली नजर उत्राखन की बुलंद आवाज आप देख रहे हैं न्यूस पोटल उत्राखन कॉंग्रेस के राश्टी अस्टार प्रचारक आज हल्दुआनी पहुची वहीं जंसभा को संबोदित करते हुए प्रियंका गांदी ने भाशच्पा पर हमला बोला उन्होंने का भाशच्पा ने पिछले 5 सालों में उत्राखन का कोई भी विकास नहीं किया उन्होंने कहा मैंने यहां देखा कि उत्राखंड की महिलाएं शेरों से भी लड़ चकती हैं दुनिया में उत्राखंड की महिला सबसे बहादुर हैं जो महिलाएं शेर से लड़ सकती हैं वह सबता का एक मिनट में परिवर्तन कर सकती हैं वहीं उन्होंने कहा कि एगर कॉंग्रेस की सरकार उत्राखंड में बनती है तो 500 से उपर सिलेंडर के दाम नहीं होगे और रोज़गार को लेकर किसी भी युवक योती को परेशानी नहीं होगी हमारी पहली प्रात्मिक्ता उत्राखन के अंदर उत्राखन का विकास है क्योंकि भाश्पा के अंदर केवल दिखावा है वही हरी श्रावत ने कहा कि आज जिस प्रकार से कारेकरताओं में जोश दिख रहा है और प्रियंका गांधी का समर्थन करने के लिए सुबह से ही लोग यहां मैदान पर बैटे हैं इससे साफ होता है कि 2022 में कांग्रेस की सरकार बनना तै है अब नव्योग सारे बेरोजगार है महंगाई इतनी बढ़ गई है परिस्थितिया यह है अस्वाभाविक है कि जनता ठक गई है जनता परिवर्तन चाहेगी है जो हमारे गोश्णा पत्र में लिखी है उसे तमाम ने जो इस सबसे पहली तो यह है कि जो हजारों खाली पद पड़े हैं सरकारी सबसे पहले तो वो भरे जाई फिर हमने कहा है कि जो गैस का сильिंडर है जो आज आपको हजार दोजार में मिल रहा है 500 से जादा हम उसका दाम बढ़ने नहीं जाएंगे इस तरह की बहुत सारी गोष्णा है जो से देखिए सिर्फ गोष्णा के तौर पे नहीं है इनको पूरा किया जाए है क्यों कि अनुभव है सरकार चलाने का आप सोच सकते हैं कि एक सरकार जिसमें बार-बार मुख्यमंत्र कि बदला जा रहा है तो अनुभव है ही नहीं ना इसलिए सरकार चलाना नहीं आता है मैं मंत्री मुष्णा सिर्फ भामी ने बैहां दिया है कि अन्से कहिए पहले लोगों के पेट भरें उनसे कहिए रोजगार दिलवाईए महंगाई हटाईए लोगों को मजबूत बनाई है तब यह सब बाते हों चित है कॉंग्रेस सरकार बना रही है जनता का असिरवाद हमको मिल ला है प्रिंका गाधी जी के आगमन ने जनता के इस निश्य को और उची उडान दे दी है हमारा एजेंडा बिलकुल साफ है कि हम और ज़ान के लूट में तक्राइड ने जनता की हम आजीण के रूप में है किसान और महिलांएं और दलित पिश्ड़ा हमारी सरोच प्रात्मत का ओगा और नव जवान के लिए रोजगार शिर्जन हमारा राज धरम वो पूंको बेचे नहीं हो रही है हम लड़ते तो है न और जब तक भाजपा को हम उत्राखंड से बिदा नहीं कर देंगे तब तक हम लड़ते रहें हर खबर पर है हमारी पहली नजर उत्राखंड की बुलंद आवाज आप देख रहे हैं न्यूस पोटल उत्राखंड